पवंद सिंग पर तूटा दुखो का पहार जी हाँ ये खबर देते हुए हमें भी काफी दुखो रहा है कि पवंद सिंग के भाई समान दोस्त दीपक सिंग के मा की मृत्य हो गई है जी हाँ ऐसे टाइम में जब देश में लॉकडाउन है कोई किसी के अंतिम संसकार में जा नहीं सकता ऐसे इस समय में पवंद सिंग ने अपने बेटे होने का फर्ज निभाया और दीपक सिंग के मा के अंतिम संसकार में पहुचे जी हाँ आपको बता दे कि अंतिम संसकार में कोई नहीं जा पाया था, बहुत ही चुनिंदा लोग थे, आप सभी को पता है लोकडाउन का सिच्वेशन है, इस वजे से काफी लोग वहां नहीं पहुच पाये थे, लेकिन पवन सिंग अपना सायत फर्ज निभाना जानते हैं, वैसे आपको बता दे, दिपक सिंग भोजपुरी इंडस्ट्री में जाना माना नाम है, वो अक्षरा सिंग, हिसारी लाल यादो सभी के काफी करीब हैं, लेकिन ऐसे मुश्किल वक्त में दिपक सिंग को अगर किसी ने सहारा दिया, तो कोई और नहीं उनके बड़े भाई पवन सिंग है, आपको बता दे कि कुछ महीने पहले दिपक सिंग के भती जी की शादी थी, जहां पवन सिंग ने उनके भती जी से ये कहा था, कि वो उसकी शादी में जरूर आएंगे और जम कर नाचेंगे, तो पवन सिंग पहुचे दिपक सिंग के भती जी की सादी में और वहां उन्होंने जम कर डांस में किया था। लेकिन आपको ये बता दे कि पवन सिंग हमेशा ये कहते हैं कि आज जो कुछ भी हैं दीपक सिंग के वज़े से हैं। दीपक सिंग उनके भाई के समान है। उनके जीवन में कोई भी छती हो तो वो खुद पवन सिंग के जीवन में छती होती है। तो आप समझ सकते हैं कि आज पवन सिंग ने अपनी एक मा को हो दिया। स्पेशल भूजपुरी की तरफ से दीपक सिंग की मा को भावपून स्रधान जली। स्थेशल भूजपुरी की मा को भावपून स्रधान जली।